नमस्कार दोस्तों, apnipost में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मुंबई में वैसे तो कई फिल्म लोकेशन हैं जहां पर शूटिंग की जाती है, लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि मुंबई के सबसे बड़े स्लम धारावी में कौन सी फिल्में शूट हुई हैं। आपको बता दें कि मुंबई में 70 से 80 का दौर ऐसा था जहां पर काफ़ी फिल्में शूट की गईं और उसके बाद 90 का दौर आया जहां पर कई फिल्में धारावी में भी शूट की गईं। आपको बता दें कि 1988 में सलाम बॉम्बे नाम की फिल्म धारावी में शूट की गई। इसके बाद उन्नीस सौ बानवे में धारावी नाम की ही एक फिल्म आई जिसकी पूरी शूटिंग धारावी में की गई थी। मशहूर फिल्म सत्या तो आपको याद ही होगी। इस फिल्म की शूटिंग भी उन्नीस सौ अट्ठानवे में धारावी में की गई थी। आपको बता दें कि film shoot out at Lokhandwala की शूटिंग भी 2007 में धारावी में की गई। इसके बाद मुंबई में बनी फिल्म ब्लैक फ्राइडे की शूटिंग भी धारावी में की गई। 2008 में आई फिल्म आमिर की शूटिंग भी धारावी में हुई और बहुचर्चित फिल्म स्लमडॉग मिलेनियर की शूटिंग भी 2008 में धारावी में की गई। Once upon a time in Mumbai की शूटिंग भी 2010 में धारावी में की गई। इसके अलावा Dhobi Ghat, shoot out at Wadala और न जाने कितनी फिल्में धारावी में शूट की गई। इसके अलावा अभी हाल ही में आई रणबीर कपूर की फिल्म गली बॉय की शूटिंग भी धारावी में की गई। धारावी में यूं तो कई ऐसी लोकेशंस हैं जहां पर फिल्में शूट की जाती हैं, लेकिन इस जगह को फिल्मों में दर्शाकर लोगों तक पहुंचाना बहुत समय पहले से चालू है। हम आशा करते हैं जानकारी आपको रोचक लगी होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करेंगे। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को जरूर दबाएं। धन्यवाद।